नमस्कार निशामदलिका.com में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बच्चों के लिए 6 टिफिन रेसिपीज यह सारी रेसिपीज बहुत ज़्यादा टेस्टी है और नुट्रिशन से भरी हुई है तो शुरू करते है तो सबसे पहले टिफिन में बना रहे हैं हम मीठा पो ले लिया वजनने 75 ग्राम दोने के लिए इसमें जल्दी से पानी डालिये यह नहीं कि बोटल से धीरे धीरे पानी आ रहा है और पोहा गलता जा रहा है धो यह फटा फट से पानी निकाल दीचे एक बार और दो लेते जल्दी से पानी डाला और बस पानी निकाल दिया नमक चोथाई चोटी चमच और चीनी एक चोटी चमच ऊपर तक भर के वहाँ अच्छा मीठा बनेगा और अब इन्हें अच्छे तरीके से मिला दीजिए अब इसे आपको लग रहा है यह खिला-खिला इसे फूलने के लिए 10 मिनिट तक ऐसे छोड़ दीजिए इन्हें रखे गरम ओईल में एक चथाई चोटी चमच सरसों की दानी और जब सरसों चटर पटर हो जाए दो तीन टेबली स्पून मूफली के दाने ले लिजिए कच्चे दाने हैं इनको थोड़ा सा भूल लीजिए फ्लेम को लो मीडियम कर लिजिए मूफली के दानों से अच्छी खुश्चबू आने लगी है अब ये करी पत्ता आठ दस करी पत्ते को मैंने काट कर ले लिया है एक पिंच हल्दी पाउडर अब डाल दीजिए ये पोहे और इन सब को मिक्स कर लिजिए फ्लेम लो मीडियम रखिए इस समय मूफली के दाने अगर बच्छों को ज्यादा पसंद हो तो आप थोड़े से ज्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि ये उनके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्दी फूड है बहुत सारा प्रोटीन होता है इसमें जो बच्छों के लिए बहुत जरूरी है ये एक टेबली स्पून किश्मिश और य अगर ताजा नारियल ना हो तो आप इसमें सूखा नारियल भी ग्रेट करके डाल सकते हैं इस सबको अच्छे तरीके से मिला दिया बहुत ही जल्दी नाजसा बनकर तैयार हो जाता है फ्लेम बंद कर दीजे और अब इसमें डालिए नीबू ये आदा नीबू ले लिया मैं अब टिफिन अरेंज कर रहेते हैं और ये इसमें एक छोटा डबा रहता है इसमें डाल देते हैं हम थोड़े से ग्रेप्स पोई के साथ में थोड़े से फल भी मिल जाए जो बच्छों को पसंद हो और अब ये पोहा डाल दीजे जितना बच्छा खाता है उसके इसाब से आप रख दीजे और साथ में ये स्पून ये टिफिन तयार हो गया और ये बचे हुए पोहे ये मीठे पोहे आपको भी बहुत पसंद आएंगे और टिफिन नमबर दो में मैं बना रहे हूं पराठा पैक तो ये एक कप गेहूं का आठा चोथाई छोटी चमच से भी थोड आठा गूत रहे हूं अगर आपके पास फ्रीज में आठा गूता हुआ है तो आप पराठा उसी से बना दीजिए ये आठा गूत क्या इसे ढखकर 10-15 मिनिट के लिए छोड़ दीजिए और तब तक स्टफिंग तयार कर लेते हैं पैन में डाल दीजिए एक चोटी चमच ख चुटी चमच बिल्कुल जरासी स्टफिंग बना रहे हैं और ये आदी से भी कम श्रिम्ला मिर्च को बारीक काट लिया है इसी के साथ डाल देते हैं चुटी चमच नमक या स्वाधन साथ हलका सा भून लेते हैं चुटाई चुटी चमच ग्रेटेड अधरक का पेस्ट ले तेज प्रेम पर इन्हें हलका सा भून लिया और ये एक मीडियम साइज का आलू उबाल कर और मैश करके ले लिया है और ये थोड़ा सा पनीर बच्चों को वराइटी फूड जरूर मिलना चाहिए इसे आलू है सबजी हो गई सिम्ला मेच है लिकिनने कैल्सियम भी बहुत जरूरी है यहां थोड़ा सा पनीर डाल देंगे तो उनका खाना बड़ा हेल्दी हो जाएगा और थोड़ा सा हरा धन्या और इसमें मैं डाल रहे हूं चोथाई छोटी चमच से भी आदी कश्मीरी लान मिर्च बच्चों के लिए हलके मसाले का इक खाना बनाना है और अगर वह बिल्कुल मिर्च नहीं खाते तो आप यह बड़ागे अब इनको मिलाते हुए थोड़ा सा फून लेजे यह स्टफिंग बन गई फ्लेम बन डो को रखे पंदर मिनिट हो गए थोड़ा सा इसे मसाल लेते हैं यह तैयार हो गया अब थोड़ा सा डो इसमें से निकाल ली दीजे और इसे सूखे आटे में लपेट दीजे अब इसे बेल दीजे थोड़ा सा घी लगा दिया और इसको इस तरीके से बंद कर लिया और अब इसे दबा कर सूखे आटे में लपेट लिया और गोल बेल लिया जैसा आप पराठे बनाते हैं रोजाना इस साधा पराठा बैसे तो स्टफिंग से ये पराथे भरकी भी बना सकते हैं लेकिन बच्चों को थोड़ा सा कुछ अलग सा बना के दे तो उन्हें खाने में ज्यादा मजा आता है यह बेल लिया बहुत ज्यादा पतला नहीं है और मोटा भी नहीं है यह पराथा डाल दीजिए इस पैन में औ और नीचे की और से थोड़ा सा सिखने दीजिए इसका कलर थोड़ा डार्क हो गया इसे पलट देते हैं हलका सा सिख गया नीचे की और से अब पहली साइट पे थोड़ा सा घी लगा दीजिए पलट दीजिए थोड़ा सा घी इधर भी और यह देखिए बढ़िया सा फूल फिर से पलट देते हैं अभी इस साइड अच्छी तरीके से सिख गया फ्लेम धीमी है इधर रग दीजे यह स्टफिंग आदे में यह स्टफिंग रग दी और इस परााथे को इस तरीके से मोरद दिया और इस तरीके से दवा दिया अब आप इसे पलट लीजिए और इस साइड भी अच्छा सा सेख लीजिए यह पराठा पैक तयार हो गया इसलिए काट कर रख दें तो वह आसानी से खा लेंगे टिफिन पैक कर लेते हैं और यह बच्छों का पसंदीदा टमाटो सॉस और इस छोटे से डब्बे में अनार के दानी और यह स्पून यह टिफिन नमबर टू तयार है टिफिन नमबर तीन इसमें बनाते हैं बच्छों के लिए क्रिस्पी इडली यह आदा कप सूजी नॉर्मल सूजी है यह और यह दो टेबिली स्पून बेसन इसमें थोड़ा सा बेसन डाल रहे हैं टेस्ट भी बढ़ेगा और बेसन में होता है प्रोटीन और यह आदा कप दही खूब सारा कैल्सियम और अब इसे घोल लीजे बच्चों के लिए जो रैसीपी बनाते हैं उसमें कार्भो हाइड्रेट प्रोटीन कैल्सियम वो जरूर जानी चाहिए बैटर थोड़ा सा गाड़ा है इसमें थोड़ा पानी डाल देते हैं यह हम तुरंत सूजी से बैटर बना रहे हैं अगर आपके पास दाल चावल का फर्मेंट किया हुआ बैटर रखा है तो आप फटाफट उसी से इडली बना ले बैटर देखिए कंसेस्टेंसी थोड़ी सी पोरिंग है बहुत ज्यादा गाड़ा नहीं ह लेकिन अभी यह बैटर और ज्यादा गाड़ा हो जाएगा क्योंकि सूजी पानी को सोक लेगे तो अभी इसे 10 मिनिट के लिए ढखकर रख दीजे इसे रखे हुए 10 मिनिट हो गए और बैटर थोड़ा सा गाड़ा लग रहा है आप कंसिस्टेंसी देखिए विल्कुल बैस ही बैटर है जैसे दाल चावल बाला बैटर होता है इसे हेल्दी बनाने के लिए इसमें थोड़ी सी सब्जियां डाल दीजे तो यह दो चमच ग्रेटेड गाजर और दो चोटे चमच बारी कटी शिम्ला मेच थोड़ा सा हरा धनिया इससे टेस अच्छा आएगा और यह बि बिला दीजे इने और अब लास्ट में एक चोथाई छोटी चमच इनु फ्रूट सॉल्ट अगर आप बेकिंग सोड़ा डाल रहे हैं तो इसका आधा डालिए इसे एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर डाल दीजे थोड़ा सा पानी और मिक्स कर दीजे और यह देखिए बैटर अच्छा सा फूला फूला दिखाई देने लगा बैटर तो तयार हो गया और इस बैटर में तीन टेबिल स्पून पानी का यूज़ किया है अब आईए गैस के पास यह एक छोटी सी कड़ाई लेली और इसमें थोड़ा सा घी डाल दीजे और दो मिनिट तक धीमी ग गरम होनी दीजे और इस घी को गढ़ाई के चार और लगा दीजे अगर आपके पास नॉन स्टिक कड़ाई है फिर कोई प्राबलम नहीं है लेकिन अगर नॉन स्टिक कड़ाई नहीं है तो भी परेशान होनी के कोई बात नहीं है और धीमी गयस पर दो तीन मिनिट गरम कर गी घरम होने के बाद इसे थोड़ा सी सर्सों के दाने अपड़ दाल दीजे और अब डाल दीजे यह एक जी साइसे फैला दीजे चारो और थोड़ा सा घि उपर इसे धक कर एक्डम धीमी आग पर तीन मिनिट कुक होटे गए तीन मिनिट हो गए थोड़ा सा इसके ऊपर घी और डाल दीजे और इसको निकाले और अब इसे पलट देते हैं और दूसरी और भी अच्छा दो तीन मिनिट तक सिक ले देते हैं इसे ढखकर को करने से इसकी सिकाई अंदर तक अच्छी तरीके से हो जाती है तीन मिनिट दूसरी ओर से भी कोक कर लिया इधर से भी अच्छी सिख गई निकालने पेंसे थोड़ा सा घी डाल दीजिए थोड़ा से सरसव के दाने और बैटर थोड़ा से घी और इसे 3 मिनिट कोक कर लेते हैं इस बैटर में ऐसी तीन इड्ली बन जाएंगे टिफिन से खाता है और अगर बच्चे सॉस पसंद करते हैं तो आप सॉस रख दीजिए और इसमें रख देते हैं दो खजूर यह बच्चों को अच्छे लगते हैं और यह बहुत निटिश्यस भी है यह टिफिट नमबर 3 तयार टिफिट नमबर 4 इसमें बना रहे हैं सूजी और पनीर का पैनकेक आधा कप सूजी कोई भी ले लिजिए मोटी पतली जैसी भी अबलबल हो आधा कप दही यह मैं जार में डाल रहे हैं ताकि यह जल्दी से अच्छे तरीके से घुल जाएं और यह पनीर का टुकड़ा बच्चों के लिए धेर सारा कैल्सियम थोड़ा सा तोड़के डाल दिया और दो टेबिलिस्पून बेशन यह स्पैशली बच्चों के खाने में एड कीजिए और एक चौथाई चमच नमक या स्वाधन सा थोड़ा सा अध्रग इस पनीर इसलिए इस बना रहे तो फिर पनीर को आप बारी ग्रेटर करें लिजिए जार में थोड़ा सा पानी डाल कर ले लिए उसलिए अच्छे तरीके से मिक्स करते है अलगल यह consistency, pouring consistency है, pancake को तबी पर फैलाएंगे तो वो आसानी से फैल जाएगा, और अब इसमें दो चमबच ग्रेकेट गाचर, एक दो चमबच सिम्ला मिर्च और एक छोटी चमबच हैरा धनिया, पच्चो के खाने में थोड़ी सी सब्जियां भी जरूर सामिल कर दे, अगर आप इस बनाने के लिए नॉन स्टिक तबा ले लिया, थोड़ा सा गी डाल दीजे, तो यह दो चमबच बैटर डाला, थोड़ा गोल गोल फैला दिया, और बच्चो के लिए बना रहे हैं, थोड़ा छोटे छोटे बनाएंगे, आप एक भी बना सकते हैं बड़ा सा, लेकिन बच्बा रच द्धाकर धीमी फ्लेम पर दो मिनिट कुक कर लिजे, दो मिनिट हो गए, अभी न पलटते हैं, देखिए अच्छे गुलावी सिख गए और दूसरे और से घुलावी से बनाएंगे इनको दो तुकड़ों में काठ लेते हैं, यह पैंकेक लगा दिया, और इस दब्बे में डाल देते हैं थोड़ा साथ टमैटो सॉस और ये टिफिन बन ये हो गया टिफिन नमबर फोर और साथ में ये ग्रेप्स टिफिन नमबर फाइब में बनाएंगे मौंग दाल चीला ये आदा कप दूली मौंग की दाल दो घंटे पानी में भिगो कर ले ली है और आप इसे ओवन आट भी भिगो कर ले सकते हैं और ये एक चौथाई कप चावल ये भी इसी के साथ दो घंटे पानी भिगो लिए पानी हटा दिया अब इसे पीसेंगे डाल जार में डाल दीजे मौंग डाल से बहुत सारा प्रोटीन मिला और ये डाले चावल इनसे मिला का ये एक हरी मिर्च दो टुकड़े कर लिए उसके और आदा इंच अद्रक का टुकड़ा छोट छोटे टुकड़े करके ले लिए इन हरी मिर्च अद्रक से चीलेट तीखे नहीं बनेंगे बड़ी असा टेस्ट आएगा ये एक तेहाई छोटी चमच नमच या स्वाधान सर और थोड़ा सा पानी 3-4 टेविली स्पून बारीक पीसा है इसको एक बोल बे निकाल लेते हैं और इसमें डाल दिया ये एक छोटी चमच कटा हुआ हरा धनिया और मिला दिया तो ये चीले के लिए बैटर तयार हो गया ये थोड़ा सा पनीर ग्रेट कर लिया पनीर बच्चे नहीं खाते हैं तो बिल्कुल नहीं डाले और एक छोटी चमच हरा धनिया और एक छोटी चमच बारीक कटे हुए टमाटर आप इसमें बच्चों की पसंद के सबजी और मसाली मिला लें ये स्टफिंग तयार हो गई अब चलते हैं गैस के पास तवा गरम कर लिया थोड़ा सा घी डाल दीजिए उसे पोस दीजिए घी तवे पर ज्यादा रहना ने चाहिए और अब फ्लेम को कर दीजिए एक दम धीमा और तवे को भी थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए तवा ज्यादा गरम हो गया है तो उस पर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए क्योंकि चीला जब फैलाएंगे तब जादा गरम नहीं होना चाहिए लगबग दो चमचे बैटर डाल दिया और इसे पतला पतला फैला दीजिए तब एको ठंडा कर लिया आराम से चीला फैला पारें कोई दिक्कत नहीं आप फ्लेम को तेज कर दीजिए और थोड़ा सा घी इसके चा अब देखे इस ओर से हलका से ब्राउन हो गया अब इसे पलट लेते हैं और दूसरी ओर भी थोड़ा सा सेख लेते हैं और दो मिनिट दूसरी ओर भी सेख लिया इधर भी हलकी सी चित्ती आ गए यह अच्छे से सेख गया अब इसके ऊपर यह स्टफिंग डाल दीजिए बैटर बचा हुआ है यह आपका भी नश्ता बन जाएगा फटाफट इसको काट लेते हैं बच्चे आसानी से खा सकेंगे तो यह चीला टिफिंग के अंदर लगा दीजिए और यह आम का मुरब्बा थोड़ा सा इसका मीठा रस यह मुरब्बा बच्चों को बहुत पसंद आता है बैसे आप इस चीली के साथ में सॉस भी रख सकते हैं टिफिंग को बंद कर दीजिए और यह हो गया तयार टिफिं नम्र 6 यह मैं बना रही हूं ब्रेड पीजा तो सबसे पहले इसके लिए हम थोड़ी स्टफिंग तयार करते हैं यह दो चमश बारी कटी हुए टमाटर और दो चमश शिमला मिर्च बारी कटी हुई और यह चोटा-चोटा कटा हुआ दो तीन चमश पनीर इसमें भी आप अ अच्छे तरीके से मिला दिया इसमें दो चमश चीज भी डाल देते हैं यह डाइस मोजरला चीज है आपके पास अगर मोजरला पैक हो तो आप उसे ग्रेट करके डाल दीजे तो यह स्टफिंग तयार हो गई यह दो ब्रेड और इन पर लगा दीजिए थोड़ा-थोड़ा पीजा सास आप पीजा सास की जगए टमाटो सास भी लगा सकते हैं बच्चों को टमाटो सास भी बहुत पसंद आता है और अब यह स्टफिंग इनके उपर और भी ए चीज चीज भी बच्चों के लिए बहुत फायदे मेंन दोता है और इनके ऊपर थोड़ सा और गेन को ठोड़ी सी ब्लैक पेपर और बच्चे अगर चिली फ्लैक्स पसंद करते हैं तो चिली फ्लैक्स डाल दीजे अब आईये गैस के पास थोड़ सा तभी पर घी डाल दीजे आप इन्हें सिखने के लिए रख देते हैं और अब इन्हें ढखकर चीज के मैल्ट होने तक कुक कर लेते हैं फ्लेम लो मीडियम इनसीध विए पांच मिनिट हो गए और चीज si मैलत हो गया है फ्लेम बनWH ब्रेट पीजा बनकर तयार इन्हें काट लेते पीसेश आप अपनी पसंद कि बना लीजे आप ट्फिन अरेंज कर लेतेश और ये ग्रेप्स दे देते और ये एक सौस का बाऊ dec ट्फिन नमर्च तयार ये छे रेशीपी सील ट्फिन तयार है पहुत ही ज़ादा टेस्टी रेसिपीज है और नीट्रिशन से भरी हुई है और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये मेरे बच्चों को पहुत पसंद आएंगी आप ये रेसिपीज बनाईए और उनका फीडबेक मुझे जरूर दीजे और ये भी बताईए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज तुरंट कर लीजिए बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली रेसिपीज के नोटिफिकेसंस आपको मिलते रहें